पांच सौ रुपए दूंगा, मेरे साथ चलो। लड़की ने जाने से मना कर दिया तो आरोपी बौखला गया और उसके कपड़े तक फाड़ दिए। गलत काम करने के लिए लड़की को पांच सौ रुपए दे रहा था, लड़की नहीं मानी तो आरोपी ने लड़की की ही पिटाई कर दी। और वहीं जैसे ही इस पर नजर आसपास के लोगों को पड़ी तो लोगों ने आरोपी को पकड़कर जबरदस्त तरीके से कुटाई किया। फिर police आरोपी को गिरफ्तार करके थाने में लेकर आई। दरअसल ये हैरान कर देने वाला मामला बिहार का है। बता दें कि गया में बीच सड़क पर नाबालिग से छेड़खानी हुई। विरोध करने पर आरोपी ने उसके कपड़े फाड़ दिए। पीड़िता ने बताया कि आरोपी उसे अपने साथ चलने के लिए बोल रहा था। उसने कहा कि पांच सौ रुपए दूंगा, मेरे साथ चलो। मना करने पर उसने मारपीट शुरू कर दी। ये घटना सोमवार को जिले के चंदौती थाना क्षेत्र के कटारी हील रोड पर हुई है। बताया जा रहा है कि आरोपी नशे के हालत में था। उसने पहले भी लड़की के साथ छेड़खानी की थी। आरोपी की पहचान कटारी हील के रहने वाले 48 साल के राजीव कुमार पासवान के तौर पर हुई है। वहीं स्थानीय लोगों ने जब शख्स को नाबालिग को परेशान करते देखा तो उसे पकड़कर पीट दिया, फिर police के हवाले कर दिया। मामले को लेकर नाबालिग ने बताया कि जब वो काम करके घर जा रही थी तभी बीच सड़क पर नशे में धुत एक व्यक्ति उसके साथ अश्लील हरकत करने लगा। वो पांच सौ रुपए में गंदा काम करने को लेकर कहने लगा। इसका विरोध करने पर उसके कपड़े तक फाड़ दिए गए। सूचना पर पहुंची police ने उसे गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। इस मामले में तो आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन देखिए इस तरह के मामले दिन प्रतिदिन सामने आ रहे हैं। लोगों में police का खौफ तनिक सा भी नहीं रह गया है। police को चुनौती देकर ऐसी हरकतें कर रहे हैं। नाबालिग की मां ने बताया कि राजीव कुमार पासवान ने मेरे बच्ची के साथ छेड़खानी की। मां ने आरोप लगाया कि तीन से चार बार ऐसा किया गया है। मेरी बेटी से कहा कि पाँच सौ दूंगा, मेरे साथ चलो। नाबालिग ने जब मना किया तो उसके साथ मारपीट की। police उसे गिरफ्तार कर पूछताछ कर रही है। police को चाहिए कि उसे कड़ी से कड़ी सजा दे। बहरहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है, comment बॉक्स में हमें जरूर बताएं।